नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है देसी मुर्गी। दुनिया का सबसे किफायती व्यवसाय है दोस्तों देसी मुर्गी पालन का, और दुनिया का सबसे ज्यादा दोस्तों मुनाफा देने वाला व्यवसाय है देसी मुर्गी पालन का। ऐसे में दोस्तों मुर्गी पालन का व्यवसाय करते हुए मुर्गियों पर आने वाली बीमारियों की वजह से आप परेशान हो, साथ ही में दोस्तों आप मुर्गियों का फीड का खर्चा बढ़ने से वहां पर जो हो दोस्तों दिक्कत में हो सकते हो। उसके साथ ही किसी को अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाना है, किसी को फीड का खर्चा घटाना है, किसी को लेयर फीड का खर्चा घटाना है, तो किसी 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 को वहां पर दोस्तों दवा का खर्चा घटाना है। ऐसे में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा उपाय बताऊंगा कि उपाय तो होगा एक, उपाय तो होगा दोस्तों आयुर्वेदिक, उपाय तो होगा देसी दोस्तों, लेकिन इस उपाय करने के बाद दोस्तों आपको आठ ही दिनों के भीतर दोस्तों आपका अंडों का प्रोडक्शन बढ़ेगा, आपके मुर्गियों के फार्म पर आने वाली बीमारियों का प्रतिशत घटेगा, आपकी मुर्गियों पर होने वाला फीड का खर्चा भी वहां पर घट जाएगा दोस्तों। लेकिन इसके लिए यह उपाय शुरुआत से लेकर अंत तक देखना होगा दोस्तों। जीरो बजट का यह उपाय है दोस्तों, न इसके लिए कोई खर्चा करने की आवश्यकता है। सिर्फ दोस्तों दिमाग का इस्तेमाल करके भारतवर्ष के किसी भी कोने में, गांव देहात पहाड़ी एरिया हो या दोस्तों साथ ही में वहां पर मैदानी प्रदेश, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। पहले इस उपाय का नाम बताता हूं दोस्तों, फिर इसका इस्तेमाल किस तरह से करना है यह भी आपको विस्तार से बताऊंगा। तो दोस्तों इस उपाय का नाम है, आपने सुना होगा एक पौधे का नाम दोस्तों, सहजन का पौधा। हाँ दोस्तों, इस पौधे को आप मुर्गी पालन के व्यवसाय में संजीवक भी कह सकते हैं। जैसे संजीवनी बूटी थी दोस्तों, वैसे ही ये मुर्गी पालन के लिए संजीवनी बूटी है, अमृत है दोस्तों, और ब्रह्मास्त्र है। ऐसा कहने में कोई भी हर्ज नहीं है दोस्तों। लेकिन सहजन के इस पौधे का इस्तेमाल मुर्गी पालन में करने के बाद क्या अंडों का प्रोडक्शन सच में बढ़ता है? क्या फीड का खर्चा सच में घटता है? क्या मुर्गी की उम्र बढ़ने लगती है? क्या आपको होने वाले मॉर्टिलिटी रेट में भी वहां पर कटौती आती है? दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप सोचेंगे मुर्गी पालन में कौन सा एक वह पौधा होगा कि जो आपको लाखों वहां पर जो है दोस्तों उपाय सुझाएगा, तो इसका नाम है दोस्तों सहजन का पौधा, जिसे अंग्रेजी में ड्रम स्टिक कहते हैं। आप यहां पर गूगल पर आ जाइए, गूगल पर आने के बाद हिंदी में सहजन का पौधा डाल दीजिए, नहीं समझे तो ड्रम स्टिक डाल दीजिए, आपको फोटोज देख, देखने को मिलेंगे, उसके माध्यम से वो पौधा आप देखकर उसको लगा दीजिए।
तो देख लीजिए दोस्तों, आपके लिए वीडियो बहुत ही अच्छा है। आपके पास बॉयलर छोड़ के कौन सी भी मुर्गी रहने दीजिए, उनके लिए ये ब्रह्मास्त्र है, ये संजीवक है, ये संजीवनी बूटी है, ये अमृत है दोस्तों। लेकिन जीरो बजट का, यानी कुछ भी खर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। इसलिए आज के इस वीडियो में पूरा सहजन के पौधों का, पत्तों का, फूलों का, फली का और मूलियों का किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है आपको समझाऊंगा। अगर आपको अच्छा लगे तो इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, किसी पर भी कोई ज़बरदस्ती नहीं है। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास भेजने के लिए शेयर कर दीजिए। रहा होगा Subscribe करना तो आप सभी किसान भाइयों से, मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देख लीजिए दोस्तों, ज़्यादा समय ज़ाया न करते हुए हम डायरेक्टली पॉइंट पर और मुद्दे पर आ जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर सहजन का पौधा किस तरह से मुर्गी पालन के व्यवसाय में बहुत ही बढ़िया साबित हो सकता है। तो दोस्तों, इसकी असल जो सहजन के पौधे में मौजूदा तत्व होते हैं वह जान लेते हैं। दोस्तों, यह तो एक जंगली वनस्पति है और इसका जो वास्तव्य था जंगल से ही होता था, इसलिए दोस्तों इसको लगने वाली बरसात बहुत कम लगती है। साथ ही में दोस्तों इस पर बीमारियों का प्रतिशत बहुत कम आता है। इसलिए ऐसा मान्य माना जाता है और मान्यता है कि दोस्तों जो सहजन का फली का सेवन करता है उसके माध्यम से उसके शरीर में पैरालिसिस यानी लकवा कभी होता ही नहीं है। ऐसी बात करें तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, सहजन का पौधे की बात करो तो दोस्तों उसमें कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा और साथ ही में विटामिन डी भर भर के होते हैं और इन्हीं सभी कारणों के वश मुर्गी पालन के फार्म में सहजन का एक अलग ही महत्व है। आज जानेंगे सहजन का मुर्गी पालन के फार्म में क्या क्या महत्व है और किस तरह से फायदा होता है और इसका कोई दुष्परिणाम है क्या। दोस्तों मैं आपको विस्तार से एक एक फ़ायदा बताता हूं। अगर आपको अच्छा लगा तो ही इस्तेमाल कीजिए, लेकिन एक बात बोलता हूं कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं और इसके लिए कोई खर्चा करने की आवश्यकता नहीं, इसलिए इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। नंबर एक दोस्तों, फ़ायदा नंबर एक की बात करें तो सहजन के पौधे में मौजूदा तत्व कैल्शियम, फास्फोरस और लोहा बहुत ज़्यादा होता है। दोस्तों अगर आपको याद आए तो आप जो लेयर फीड मुर्गियों को देते हैं, जिसका इस्तेमाल करने के बाद आपकी मुर्गियों में अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाने की क्षमता बढ़ जाती है। जैसे कि दोस्तों कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा लोहा अगर आप मुर्गियों को सही मात्रा में दे तो मुर्गियों के शरीर में जो कच्चा माल चाहिए होता है अंडा बनाने के लिए वो मिल जाता है और इसी कारणवश दोस्तों लेयर फीड की वजह से मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ने लगता है।
लेकिन क्या आपको पता है दोस्तों, आपको लेयर फीड का जो पर्याय है वह पर्याय दोस्तों सहजन का पौधा है। सहजन के पौधे में भी दोस्तों आप यहाँ पर जो है दोस्तों कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा भर भर के पा सकते हो। अगर आपको लेयर का फीड 100% बंद भी नहीं करना है तो मत कीजिए, लेकिन आधा लेयर का फीड और आधा अगर आप सहजन के पत्तों का, फूलों का मिश्रण वहां पर डाल दोगे तो इसके माध्यम से आपको कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा मिल जाएगा, जिसके माध्यम से अपने आप मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। अंडों का प्रोडक्शन बढ़ने के कारणवश दोस्तों अपने आप आपका फार्म दिन दुगनी रात चौगनी प्रोग्रेस कर पाएगा। तो इसलिए समझिए दोस्तों कि लेयर फीड पर होने वाला खर्चा, क्योंकि एक ग्राम का लेयर फीड खरीदने के लिए चार पैसों की आवश्यकता होती है, यानी दोस्तों आज चालीस रुपये किलो के भाव पर लेयर फीड मिलता है और इतना खर्चा हम नहीं कर पाते और गांव देहात में तो लेयर फीड मिलता ही नहीं है। मुर्गियों का देसी लेयर फीड अगर कोई होगा तो दोस्तों सहजन का पत्ता, सहजन का फूल, सहजन की फली और सहजन की मूली। इसलिए दोस्तों सहजन का इस्तेमाल करने के बाद कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा मिल जाता है, इसकी वजह से अंडों का प्रोडक्शन अपने आप बढ़ने लगता है। फायदा नंबर दो दोस्तों, अगर आप सहजन का इस्तेमाल करते हो तो मुर्गियों के शरीर में विटामिन डी पर्याप्त मात्रा में चला जाता है। इसके माध्यम से मुर्गियों पर आने वाला लंगड़े लंगड़ापन होता है, लकवा होता है, पैरालिसिस होता है दोस्तों, वो अपने आप आने से पहले ही दूर हो जाता है। साथ ही में दोस्तों मुर्गियों की जो हड्डी होती है वो मजबूत हो जाती है और आने वाली हर बीमारी को आने से पहले जो आवश्यक बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता होती है वह भी विकसित हो जाती है। इसके कारणवश आपकी मुर्गी आपको सही सलामत दिखती है और फार्म का मॉर्टेलिटी रेट भी घटता नहीं, वहाँ पर बढ़ता नहीं है। ऐसे में दोस्तों आपको एक बात जाननी होगी कि आपके मुर्गियों का वहाँ पर बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता बढ़ानी हो और आपका फार्म का मॉर्टेलिटी रेट घटाना हो और आपको मेडिसिन यानी दवा दारू पर कुछ भी खर्चा करना नहीं है तो दोस्तों आपको सहजन का पौधा लगवा देना है, जिसके माध्यम से अपने आप आपकी समस्या लगभग 50 से लेकर 70 प्रतिशत तक दूर हो जाएगी। हर दिन अगर आप समय समय पर उनको सहजन का पत्ता, फूल, फली और मूली के पास का जो आवश्यक तत्व खिलाते हैं तो दोस्तों मुर्गियों के फार्म पर आने वाली आधी से ज़्यादा बीमारी अपने आप निकल कर जाती है। इसलिए दोस्तों आप सहजन के पौधे को लगा दें और उस फार्म में दोस्तों आप मुर्गियों को छोड़ दें, बाकी का मुर्गी और सहजन का पौधा अपने आप कर देगा। तीसरा फायदा दोस्तों, जब सहजन के पौधों के अंदर मुर्गियां घूमती है, संचार करती है, तो ऐसे में दोस्तों उसके माध्यम से मिलने वाले पत्तों का, फूलों का, फली का और मूलियों के पास मिलने वाले कीड़े मकोड़े, केचुए और साथ ही में दोस्तों जो अलग-अलग तरह के दूसरे कीटक होते हैं उनका सेवन करने से मुर्गियों का तकरीबन 30% फीड का खर्चा बच जाता है। मुझे बताइए, ये 30% खर्चा बचाना, इसका मतलब हमारी आमदनी में 30% का इजाफा होगा या नहीं? आप मेरे मुंह पर, ज़बान पर सिर्फ हाँ में हाँ मत मिलाइए। 30% का फीड का खर्चा बचाना, 30% इनकम में बढ़ोतरी है तो दोस्तों 100% आप फिर सहजन का पौधा लगाकर यह बढ़ोतरी अपने फार्म पर भी कर लीजिए। चौथा फायदा दोस्तों, अगर आप सोचते हो तो आपको एक कैलकुलेशन बताता हूं। अगर एक मुर्गी फार्म पर बीमार नहीं गिरती है, एक मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा का सही तरीके से इस्तेमाल किया जाता है और साथ ही में दोस्तों समय समय पर पूरा टीकाकरण किया जाता है, तो वह मुर्गी आखिर में छः से ले छः छः माह तो आराम से ज़्यादा जी जाएंगी। ऐसे में उसका सालाना अंडों का प्रोडक्शन कम से कम 20 से लेकर 30 बढ़ता है और 6 माह एक्स्ट्रा जीने के कारण उस 90 अंडे हमें एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। इसके कारणवश दोस्तों एक मुर्गी अपने 3 साल के ज़िंदगी में तकरीबन आपको 200 अंडे एक्स्ट्रा दे देगी। इसका मतलब होता है कि दोस्तों 200 गुणा 10 यानी 2000 का शुद्ध मुनाफा, जिसका आप फायदा सिर्फ सहजन का पौधा लगवा कर उठवा सकते हैं। और साथ ही में दोस्तों इसके कारणवश जो है दोस्तों आपको जो मुर्गी 400 में मिलती है, अगर 2000 का मुनाफा हो तो यह मुनाफा 5 गुना ज़्यादा होता है। ऐसे में और एक बात आपको बताते जाता हूं दोस्तों कि सहजन का पौधा लगवाने के बाद जो फीड का खर्चा कम होता है, उसके साथ ही दोस्तों मेडिसिन का खर्चा कम होकर आपके फार्म का मॉर्टिलिटी रेट घटता है। इसके कारणवश दोस्तों वह फार्म कुछ ही महीने में वहां पर दिन दुगनी रात चौगुनी प्रोग्रेस दिखाता है और आपका मुनाफा दुगना कर देता है। ऐसे में दोस्तों अगर आपको दुगना से दुगना मुनाफा कमाना है और ज़्यादा से ज़्यादा आमदनी कमानी है तो दोस्तों सहजन का इस्तेमाल मुर्गी पालन में करना ही पड़ेगा। मुर्गी पालन में सहजन का इस्तेमाल करने से अंडों का उत्पादन बढ़ता है, फीड का खर्चा घटता है, लेयर फीड का खर्चा घटता है, मुर्गियों के फार्म का मृत्यु दर जो है दोस्तों वह भी घट जाता है। मुर्गियां 6 माह एक्स्ट्रा जीती है, इसकी वजह से आपका मुनाफा 5 गुना बढ़ जाता है। साथ ही में दोस्तों मुर्गियों के लिए जो सबसे बड़ी व्यायाम की कसरत होती है, जो वहाँ पर वह उस पौधे पर चढ़ती है उतरती है, तो दोस्तों उसके कारण उसका व्यायाम होता है, ब्लड सर्कुलेशन ठीक होता है और मुर्गी का वहाँ पर मॉर्टेलिटी रेट और घटता है क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है। साथ ही में दोस्तों और एक बात है कि बरसात में गिरने वाली बरसात बहुत ज़्यादा कड़ाके की ठंड और गर्मी में दोस्तों छाव की जो है दोस्तों इच्छा के तहत भटकने वाली मुर्गी के लिए यह सबसे इम्पोर्टेंट दोस्तों वृक्ष वहाँ पर हम जो है पेड़ कह सकते हैं। ऐसे में दोस्तों यहाँ से आगे अगर आप सहजन का पौधा लगवा देंगे तो आपको अनगिनत फायदे होंगे। मैं तो इस सहजन के पौधे को संजीवनी बूटी ही कहूँगा, अमृत ही कहूँगा कि जिसका इस्तेमाल करने के बाद हमारे सभी किसान भाइयों को बहुत ज़्यादा फायदा हो सकेगा और उनका फार्म दिन दुगनी रात चौगुनी प्रोग्रेस भी कर सकेगा।
ऐसे में मेरी आपसे एक ही विनती है दोस्तों कि अगर आपको कोई वहाँ पर जो सुपरस्टिशन हो यानी अंधविश्वास हो कि नहीं ये लगाने से कुछ वहाँ पर ख़राब हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं दोस्तों। पौधा तो पैदा पौधा ही होता है आखिर में। अगर आपको यह पौधा लगवाना है तो दोस्तों सहजन का पौधे की ओडिसी वैरायटी बहुत अच्छी है, इसको लगा दीजिए दोस्तों और इसके निकलने वाली फलियों को बेचकर आप आमदनी भी प्राप्त कर सकते हो। तो दोस्तों इसका कोई भी दुष्परिणाम साइड इफेक्ट नहीं है। आप सभी से विनती एवं गुजारिश है कि आपके फार्म का अंडों का उत्पादन बढ़ाना है, खर्चा घटाना है, दवा दारू का खर्चा घटाना है और मुर्गी को मरने से रोकना है तो कृपया दोस्तों दिन दुगनी रात चौगुनी प्रोग्रेस के लिए आप मुर्गी पालन के फार्म में यहाँ पर सहजन का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। एक बार पौधा लगवा दिया तो देखने की आवश्यकता ही नहीं है। और छोटे छोटे बच्चों को दोस्तों कट करके उनके बीजों को वहाँ पर आप थोड़ा छोटे छोटे टुकड़े में करके मुर्गियों के चूज़ों को दीजिए दोस्तों। उनसे अगर आप देखेंगे तो कम उम्र से ही दोस्तों बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता बढ़ जाएगी। तो दोस्तों सहजन का पौधा यानी ड्रमस्टिक का इस्तेमाल आने वाले हर मौसम के साथ कीजिए। मैं तो इतना भी कहूँगा दोस्तों कि आज से ही आप सहजन का पौधा लगवा दीजिए, जिसके माध्यम से आपके मुर्गी पालन की बढ़ोतरी होगी, दिन दुगनी रात चौगुनी प्रोग्रेस होगी। इसके बारे में क्या है आपकी राय कमेंट्स करके बताइए और क्या आप सहजन के पौधों का इस्तेमाल करना चाहेंगे यह भी बताइए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास भेजने के लिए शेयर कर दीजिए। सब्सक्राइब रहा होगा तो हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई से हाथ जोड़कर विनती करता हूँ दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज की वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।